निमशहर के सीटी थाना शेतर अंतरगत आने वाले गाउं जावी में शुकरवार की देर शाम दो पक्षों में विवाद हुआ है यह विवाद नल से पानी ढूलने की बाद को लेकर हुआ जिसमें पहले गाली गलोच हुई फिर मारपीट तक पहुँच गया गटना शुकरवार शाम की है जब गाउं में नल आ रहे थे तबी पानी ढूलने की बाद पर विवाद शुरू हो गया देखते ही देखते विवाद इतना बढ़ गया कि दोनों पक्षों में मारपीट हो गई इस दुरान एक पक्ष ने कुलाडी लाटी डंडे से दूसरे पक्ष पर हमला कर दिया जिसमें एक पक्ष के पती पतनी जो कोमल बाई पती गोविंद व्यास और गोविंद पिता शाम सुन्दर व्यास गंबिरूप से गायल हुए हैं जिनका उपचार जिलाच की साले में जारी है गायल मैला कुमल बाई ने जानकर देते हो बताया कि शाम को नल से पाने डुलने की बात पर उनी के परिवार के पहलाद व्यास सुनिल व्यास ने कुलाडी लाटी डंडो से उन पर हमला कर दिया जिसमें वह पती पतनी दोनों गंबिरूप से गायल हो गया हैं इस म जईदिब राठोर जिला चिके साले पहुँचे और गायलों के बयान दर्ज कर मामले में आगे की कारवाई शुरू कर दी है यह सब आके ने मारपिट करने लगें गाली गलोच करने लगें कौन अंकल जी मेरे काक्या ससूर जी है पेलाज जी व्यास उनके लड़के हैं सुनिल व्यास, संजे व्यास, कृष्णा भाई इन्होंने कुलाडी हतोड़े से मारपिट करी मेरे पती के साथ में छुडवाने कि अहएं खरने छाक है थो दो रोगें हतोड़े से में किन वकरने लोगो पा गैर्हता है आप क्या चाहते हो किस प्रकाई कैसा एं इससती रही वंके घिलां कठक कारवाय होनים चाहिए उनको सजाय मिलनी चाहिए आप कितने गवाध गायल हुए और पुराना गॉण विवाद वगरी अग्याद है पुराना दो यह चलते रहते आई दिन गड़े रहते हैं ऐसे य enforce it पे deaf conservative बिशेला गरते कि अभी आज विवाद हुआ उसमा पती पतनी घायल हुए और कोई हुआ क्या पती पतनी घायल हुए क्या नाम आपका कोमल वियास